हेलो एवरीवन, तो हम क्या कर रहे थे? हम कर रहे थे इलेक्ट्रिक फील्ड नियत वेग से गतिशील कोई भी पॉइंट चार्ज के लिए electric field with constant velocity. ठीक है, तो कहाँ तक कर लिया था अपन ने? हमने ई एक्स की वैल्यू निकाल ली थी। क्या आई थी? K Q upon R square cos theta. ध्यान रखना, दो फ्रेम ऑफ रेफरेंस निर्देश तंत्र लिए थे, एस और एस प्राइम। ठीक है, कल देखा था अपन ने, और फिर उसमें अपन ने ई एक्स और ई जेड की वैल्यू निकाली थी। ई जेड की क्या आई थी? K Q upon R square sine theta. ठीक है, यहाँ पर कोस थीटा और साइन थीटा की वैल्यू रख दी थी, तो क्या आ गया था? K Q X upon X square plus Z square की power three by two, equation first. ठीक है, सेकंड था K Q Z upon X square plus Z square की power three by two, equation two. यहाँ तक अपन ने कर लिया था। ठीक है, नेक्स्ट अपन ने कहा था कि लोरेंज रूपांतरण इक्वेशन लिखेंगे, वो इक्वेशन हम मैकेनिक्स में विस्तार से पढ़ेंगे, अब ओनली इक्वेशन इक्वेशन देखेंगे। ठीक है, तो लोरेंज रूपांतरण से, ठीक है, तो इक्वेशन क्या थी? X बराबर जो फ्रेम लिए थे अपन ने, ये एस लिया था, ये एस प्राइम लिया था, ये इसका सेंटर ओ और ये ओ प्राइम, एक्स डायरेक्शन थी, ये जेड डायरेक्शन ली थी, इसको जेड प्राइम माना है। ठीक है, और इसी को एक्स प्राइम माना है। ठीक है, यहाँ पर कोई पॉइंट पी लिया था जिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड देख रहे थे। ठीक है, इतना कर लिया था। तो आप लोरेंज जो रूपांतरण समीकरण है वो देखते हैं। X बराबर gamma X prime minus beta C T prime. ठीक है, ये होता है। X में जो चेंज होता है, जो S निर्दिष्ट अंतर है उसमें हम x लेते हैं, x एच सॉरी जो S frame है उसमें जो कंपोनेंट लेंगे, जो वेरिएबल लेंगे वो एक्स वाई जेड लेंगे और टी लेंगे। S निर्देश तंत्र में हम एक्स वाई जेड और टी, टी टाइम है। ठीक है, और जो एस प्राइम जो फ्रेम है उसमें X prime Y prime Z prime और टी प्राइम लेंगे। ठीक है, तो ये एक्स प्राइम और टी प्राइम किसके लिए शो कर रहे हैं? एस प्राइम फ्रेम को। ठीक है, जो बीटा होता है वो क्या होता है? Under root one minus V square by C square, one upon. ठीक है, हाँ नहीं सॉरी, बीटा बराबर तो वी अपॉन सी होता है, ठीक है, क्लियर। सेकंड अगर y में चेंज लेंगे तो y तो है ही नहीं तो y के, z में चेंज करेंगे तो z prime, ठीक है। तुम्हें पता है x के करस्पॉन्डिंग चेंज हो रहा है तो x में चेंज होगा इतना, z में कुछ नहीं। और t में करेंगे टाइम तो चेंज होगा, गामा t में जो चेंज करेंगे तो gamma t prime minus beta x prime upon c. ये लोरेंज रूपांतरण समीकरण है जो हम मैकेनिक्स में पढ़ेंगे और प्रूव भी करेंगे कैसे आई, ठीक है। अब तुम ऐसे पढ़ लो कि भाई ये होते हैं, मैकेनिक्स में हम इसको प्रूव भी करेंगे। मैकेनिक्स जब एक बुक अपनी उसको करेंगे तब इसको प्रूव करेंगे, ठीक है। तो ये होता है एस फ्रेम में ये वेरिएबल लेते हैं और एक्स एस प्राइम फ्रेम में x dash y dash z dash t dash जो निर्देशांक लेते हैं, ठीक है, कोऑर्डिनेट लेते हैं। जो ये एस और एस प्राइम, जो एस प्राइम है ऐसे मानते हैं, जो एस प्राइम निर्देश तंत्र है, फ्रेम है, जो एस की कंपैरिजन में we velocity से मूव कर रहा है, ठीक है, इधर मूव कर रहा है we velocity से। तो इसके, तो जो पी पॉइंट है यहाँ, इसके जो कंपोनेंट है इधर ई एक्स था और इधर ई जेड था, इन इनमें कितने चेंज होंगे जब ये we velocity से इधर मूव करेगा, ठीक है। तो ये changes E x prime E x के बराबर होगा और ई जेड जो प्राइम है वो गामा ई जेड के बराबर होगा, क्योंकि ई एक्स तो सेम है, इधर खिसक जाएगा सेम, और जो ई प्राइम है इसमें गामा ई जेड चेंज हो रहा है, क्लियर। अब जो ई एक्स ई जेड इनकी वैल्यू हम पुट करते हैं, मतलब ई एक्स प्राइम की वैल्यू निकाल लेते हैं, ई जेड प्राइम की वैल्यू, क्योंकि ई एक्स की अपने पास है, ई जेड की अपने पास है, ई एक्स की है, ई जेड की है, तो ई एक्स प्राइम और ई जेड प्राइम की वैल्यू हम लिखते हैं। ई एक्स प्राइम क्या आ जाएगा, सेम ये किया जाएगा के क्यू, हाँ सॉरी ये तो कैसे आएगा, एक्स की जगह एक्स प्राइम की फॉर्म में ही लिख रहे हैं सब कुछ, एक्स अपन एस प्राइम निर्देश तंत्र जो फ्रेम है उसमें निकाल रहे हैं, तो एक्स की जगह भी एक्स प्राइम वाली वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। तो करते हैं, तो हम बहुत आराम आराम से टॉपिक को लेके चल रहे हैं, कहीं भी समझ नहीं आए ना तो बोल देना। ई एक्स जो प्राइम है, ई एक्स की जो वैल्यू रखते हैं के क्यू एक्स, एक्स की जगह एक्स प्राइम वाली वैल्यू रखते हैं, ये वाली, तो ये मानते हैं जो टी बराबर ज़ीरो, जो टी प्राइम है, जो ज़ीरो समय पर हम यूज़ करते हैं। तो टी प्राइम बराबर ज़ीरो समय पर यूज़ करते हैं तो यहाँ टी प्राइम बराबर ज़ीरो पुट करते हैं। तो x बराबर क्या हो जाएगा? गामा एक्स प्राइम, ठीक है? क्योंकि टी जो प्राइम होगा वो ज़ीरो होगा, क्योंकि हम कब देख रहे हैं जो जो ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के जो कंपोनेंट देख रहे हैं वो टी प्राइम बराबर ज़ीरो टाइम पे देख रहे हैं तो इस वजह से टी प्राइम ज़ीरो होगा तो x बराबर गामा एक्स प्राइम हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ gamma x prime upon x square plus z square की पावर थ्री बाई टू, ये तो आ गया। हाँ इसकी जगह भी ये पुट करेंगे तो ई एक्स जो प्राइम है के क्यू गामा एक्स प्राइम, क्योंकि प्राइम की फॉर्म में लाना है हमको, ठीक है? क्योंकि वो तो मूव कर गया, जो एस प्राइम था इधर मूव कर गया, एस प्राइम में, एस जो फ्रेम था एस प्राइम मूव कर गया। इसके कोऑर्डिनेट, इसकी हर चीज हमें पता है, इसके इलेक्ट्रिक फ़ील्ड हमें पता है, इसके कंपोनेंट हमें पता है, हमें निकालना है एस प्राइम फ्रेम में। तो कंपैरिजन करके कि हमें इसका पता है और इसमें निकालना है, तो कंपैरिजन करके हम ई एक्स प्राइम में निकालेंगे, तो इस वजह से यहाँ ओनली प्राइम वाले आएँगे। तो एक्स की जगह gamma x prime plus z, z तो जेड प्राइम के बराबर ही है, जेड प्राइम का स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसकी पावर थ्री बाई टू, ये आ गया, ठीक है। इसी प्रकार हम सेम ई जेड प्राइम निकालेंगे। ई जेड बराबर गामा ई जेड होता है, तो गामा ई जेड की वैल्यू क्या है, यही, तो के क्यू जेड की जगह यहाँ से जेड प्राइम अपॉन एक्स की जगह gamma x prime plus z की जगह जेड प्राइम का स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू। तो ये अपने पास आ गया E x prime and E z prime. इनको इक्वेशन देते हैं थ्री एंड फोर्थ, इनको देंगे फाइव एंड सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट हम करेंगे जब इसका जो टोटल इलेक्ट्रिक फ़ील्ड निकालेंगे, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की इंटेंसिटी निकालेंगे ई प्राइम, वो क्या होगी, ई जेड प्राइम का square plus E Z sorry E x prime का स्क्वायर और ई जेड प्राइम का स्क्वायर के बराबर होगी, टोटल ई प्राइम स्क्वायर। तो इन दोनों का ऐड करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट कल हम करेंगे, इन दोनों का ऐड करेंगे, फिर बाकी आगे की कैलकुलेशन करेंगे। तुम करके देखना, ई एक्स प्राइम की वैल्यू रखना, ई जेड प्राइम की वैल्यू रखना, ठीक है, और इसके आगे कैलकुलेशन है वो करना, ठीक है। जितना हो उतना करने की कोशिश करना।